प्रिय किसान भाइयों और किसान दोस्तों, आज हम बात करते हैं मूंगफली की खेती के बारे में। जो ये मूंगफली की खेती है, वो 15 जून से लेके 15 जुलाई तक बुआई होती है इसकी। देसी और संकर मैं दोनों किस्में लगाता हूँ। लगभग चार हेक्टर यानी कि चालीस बीघा, पंद्रह बीघा के लगभग देसी करता हूँ, पच्चीस बीघा के लगभग संकर करता हूँ। और ये आप देख रहे हैं स्प्रिंकलर फुहारे से मैं मूंगफली करता हूँ, जिसमें ज़्यादा नोज़ल चलती हैं स्प्रिंकलर की। बड़े फुहारे जो मोटे वाले स्प्रिंकलर हैं उनकी बजाय छोटे स्प्रिंकलर, इनका मैं इस्तेमाल करता हूँ खेत में। और ये जो मूंगफली है मेरी 30 जून को बोई हुई है। 30 जून को खेत के अंदर मैंने बुआई की थी। बुआई करने से पहले आपको बताता हूँ, सबसे पहले मैंने जब गेहूँ की फसल और वगैरह वगैरह फसल की थी, तब उनकी कटाई करते ही इसमें मोर पुलाव और डिश पुलाव, या तो मोर पुलाव या डिश पुलाव, इनका उपयोग कर सकते हो आप, जिससे गर्मी के तापमान से धरती गर्म होके वो अच्छी हो जाए और धूप से रिचार्ज हो जाए। यानी कि दोबारा अगर आप गेहूं की फसल करते हो और दोबारा धूप से पूरी ज़मीन गर्म होके उसमें उपजाऊ हो जाती है वो ज़मीन। ये देखिए, ये संकर किस्म की है। और आपको बता दें, बीज के बारे में बताएंगे। और हेरो कल्टी वो मैंने निकाली थी जब बीज की तैयारी की थी कि अब बीज नहीं है, पहले मोर पुलाव और डिश पुलाव एक निकाल सकते हो, मोर पुलाव निकाल सकते हो, डिश पुलाव निकाल सकते हो। उसके बाद में एक महीने बाद में मैंने जुलाई प्रथम, सॉरी जून प्रथम में मैंने इसकी तैयारी करना शुरू किया था। तैयारी शुरू करने से पहले मैंने इसमें गोबर की खाद ज़्यादा नहीं थी, थोड़ी बहुत ही डाली है, जैसे छींटा सा दिया था गोबर की खाद का। और उसमें फास्फोर्स, फास्फोर्स डाला था, पोटाश डाला था, दो ही चीज़ें डाली थी मैंने। तीसरी मैं कृषि विभाग से लेके आया था जिप्सम, जो पर बीघा सुनते रहते हैं कि 25 बीघा डालते हैं, ये डालते हैं। मैंने एक हेक्टर में पाँच क्विंटल के लगभग जिप्सम डाली है, यानी कि 50 के जी बिजाई करने से पहले। उसके बाद में मैंने इनकी बिजाई की है ट्रैक्टर से।
बिजाई करते समय बीज का ध्यान रखें। बीज को तो उपचारित करना ही होगा। मार्केट में तरह तरह की दवाएँ आ रखी हैं उपचार करने के लिए, इसलिए हम बता भी देंगे तो भी आपको बीज भंडार से लेकर आओगे तो बीज भंडार वाला ही बताएगा। हम बताएँगे वो दवाई नहीं देकर बीज भंडार वाला अपनी मर्ज़ी से देगा, लेकिन लेना बीज के उपचार करने वाली दवाई, जिसमें एक तो दीमक की और एक होती है जो सफ़ेद कीड़ा। सफ़ेद कीड़ा ज़मीन के अंदर सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है, जो अपने ये चिटले उंगली है, इस उंगली के समान होता है वो और सफ़ेद होता है लाल मुँह का। उसको बीज को उपचारित करके आप बीज बोओगे। देसी बीज देसी बीज में डालता हूँ बारह के जी तेरह के जी बारह और तेरह के जी पर बीघा, यानी कि एक हेक्टर का 120 से 130 और संकर बीज डालता हूँ मैं 160 के जी से लेके 170 के जी तक, यानी कि 17 के जी एक बीघा के लगभग, हेक्टर का 170 के जी क्योंकि मूंगफली निकलती भी बहुत ज़्यादा है, नीचे कीड़ा लग जाता है। और ये बारिश की फ़सल है, बारिश देने के बाद में, होने के बाद में पानी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। शुरू शुरू में आप निराई गुड़ाई करोगे तो इसको एक पानी की ज़रूरत होती है बुआई होने के बाद में, और निराई गुड़ाई करके 10-15 रोज़ बाद में इसमें पानी दो, तब तक बारिश आ लेगी। बारिश आने के बाद में सिर्फ मूंगफली को ज़्यादा नमी की ज़रूरत नहीं होती, एक दो इंच नमी की ज़रूरत होती है। जो आप स्प्रिंकलर फुहारे से करोगे, मोटे फुहारे से करोगे तो दो ढाई घंटा, और स्प्रिंकलर करो से करोगे तो डेढ़ घंटा के लगभग। आज मेरी ये क्रॉप एक महीने पाँच दिन के लगभग हो चुकी है। तीस जून को डाली थी, आज पाँच अगस्त हैं। और मैं आप लोगों के बीच में इसलिए ये वीडियो लेकर आ रहा हूँ, किसी भाई को पता नहीं होता किस टाइम क्या देना पड़ता है, किस टाइम। हम भी शुरू शुरू में नए थे तब लोगों से पूछ पूछ के काम किया करते थे, कृषि विभाग से पूछ के काम किया करते थे, लेकिन जैसे जैसे खेती करते गए ज्ञान बढ़ता गया। इसलिए हम आपको बताते हैं, जैसे ही फसल सवा डेढ़ महीने के लगभग हो जाए तो आप अगर चेक कर लेना। देखो इसमें तो कहीं कहीं कोई कीड़ा लगा होगा, बल्कि ज़मीन में कीड़ा नहीं लगा।
लोग कार्बोफोरान और ये यूज़ करते हैं, सस्ती दवाई भी यूज़ करते हैं। किसान क्या करे? करे तो मरे, ना करे तो मरे। इसलिए कार्बोफोरान फोरेट पर बीघा दो के जी आप डाल सकते हो। आपको संकेत लगे कि नीचे ज़मीन के अंदर दीमक और कीड़ा लग गया है तो वो डालना, अन्यथा ज़रूरत नहीं होती। और ये देखिए, अभी और कोई फ़सल में प्रॉब्लम नहीं है। ये छेद पत्ते के ये छेद आएँगे, इनमें कीड़ा लग जाता है तो ये छेद कर देते हैं पत्तों को। इसके लिए दवाई डालनी सख्त ज़रूरत होती है, अन्यथा इसकी पैदावार कम हो जाती है। और हम अगले वीडियो में आपको ये बताएँगे किस टाइम कौन कौन सी दवाई देनी चाहिए कौन कौन सी स्प्रे करना चाहिए। ज़्यादा स्प्रे की ज़रूरत नहीं होती और आप ध्यान रखें कि कोई भी दवाई डालें, जैसे ही फ़सल आपकी मार्केट में जाने लायक हो जाए, उस टाइम कोई भी दवाई इसमें यूज़ ना करें। कृपया अपने स्वास्थ्य के साथ भी खिलवाड़ ना करें और दूसरों के साथ भी खिलवाड़ ना करें। और हम आपको बताते हैं, आज एक महीने पाँच छः रोज़ के लगभग जो क्रॉप हुई है, उसमें नीचे कितना बड़ा फल आना शुरू हुए हैं। हम आपको दिखाते हैं ज़मीन के अंदर कुचर के, खोद के इसको। और ये देखिए, ये फल नीचे ज़मीन के अंदर मूंगफली लगना शुरू हो गई हैं और आपको पूरा पेड़ उखाड़ के भी दिखाते हैं। ये लगभग मेरी फ़सल सितंबर लास्ट और पाँच अक्टूबर के लगभग तैयार हो जाएगी। नब्बे दिन की फ़सल है, लेकिन सौ दिन के लगभग लग जाते हैं। और सौ दिन से ज़्यादा समय लेकर आप इसको ना उखाड़ें, उससे पहले ही सौ दिन के लगभग जैसे ही आप उखाड़ के चेक करोगे, आपके मूंगफली तैयार हो जाएगी तो उनको ज़मीन से निकालना ज़रूरी हो जाता है। और किसान भाइयों, मैं आपको धन्यवाद देता हूँ कि आपने हमारा वीडियो देखा। तो आप इस वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, जो किसी दूसरे भाई को पता लग जाए कि ज़मीन के अंदर क्या-क्या डालना पड़ता है, किस तरीके से तैयारी करनी पड़ती है मूंगफली की। धन्यवाद।